हेलो गाइस, तो आज हम बात करने वाले हैं गोल्गी बॉडीज़ के बारे में। गोल्गी बॉडीज़ के अंदर इसका हैक देखने वाले हैं कि इसके अंदर किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो उनका हैक एक बार देख लेना, बहुत अच्छा लगे तो लाइक कर देना। देखिए गोल्गी बॉडीज़ के अंदर दो टाइप्स की फेस पाए जाते हैं, that is called cis face और कॉन्वेक्स फेस, cis face और ट्रांस फेस। ठीक है, तो एक पाया जाता है सिस फेस, एक पाया जाता है ट्रांस फेस। तो सिस फेस को जो है हम forming फेस भी बोलते हैं और ट्रांस फेस को हम maturing फेस भी बोलते हैं, maturing फेस। ठीक है, तो अभी हमें बताना है कि जैसे ये याद नहीं होता कि सिस किसको बोलते हैं, forming को बोलते हैं या फिर ट्रांस किसको बोलते हैं, maturing को बोलते हैं। और इनको मतलब कॉन्वेक्स फेस और कॉन्केव फेस भी बोलते हैं। जैसे ट्रांस वाले को तो हम कॉन्वेक्स बोलते हैं, नहीं कॉन्केव, ठीक है, ट्रांस वाले को बोलते हैं कॉन्केव फेस, और ये जो है सिस फेस इसको बोलते हैं हम कॉन्वेक्स फेस। तो देखो अभी ये ना याद नहीं होता और पेपर के टाइम पे तो बहुत ज़्यादा confusion हो जाता है। जो सिस फेस होता है वो एक्चुअली में क्या करता है, forming फेस बोलते हैं कि मतलब वो वेसिकल्स का फॉर्म करना शुरू कर रहा होता है फ्यूज हो होके। और ट्रांस फेस को बोलते हैं maturing फेस क्योंकि वो वेसिकल्स का डिस्चार्ज कर रहा होता है। ठीक है, तो अभी हमें ये याद कैसे करना है, एक छोटी सी ट्रिक है मेरे पास, अगर तुम्हें अच्छी लगे तो तुम एक बार देख लो, बस एक मिनट लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारा, और ज़्यादा कुछ खर्च नहीं होने वाला है। देखिए तो इसमें क्या याद करना है कि मेरे पास एक लायन था, मेरे पास नहीं है वैसे, है ना, एक लायन था जो कि एक केव में रहता था, गुफा में। तो वो क्या हुआ था, उसका साइज़ बड़ा होता जा रहा था, बड़ा होता जा रहा था, तो उसकी वजह से जब वो मैच्योर हो रहा था, तो मैच्योर होने के बाद हमने क्या किया, उसको ट्रांसफ़र कर दिया एक बड़ी सी जंगल में। ठीक है, ट्रांसफ़र कर दिया एक जंगल में। तो क्या क्या याद हो गया हमारे पास कि जो कॉन्केव मतलब केव, केव मतलब कॉन्केव, और ट्रांस मतलब ट्रांसफ़र किया है हमने तो ट्रांस फेस, और मैच्योर, मैच्योर होने पे ट्रांसफ़र किया है तो इस वजह से इसको बोलेंगे maturing फेस। तो ये तीनों एक जैसे होते हैं। तुमने देखा होगा जैसे कि ये जो है हमारा गोल्गी वेसिकल है, तो इस ये वाला जो फेस है इसको कॉन्केव फेस बोलते हैं और ये वाला जो है ये कॉन्वेक्स सरफेस बोला जाता है। ठीक है, और दूसरा ट्रिक है हमारा जो सिस फेस का याद करने का है कि मेरी जो सिस्टर है, सिस फॉर मैंने सिस्टर से याद किया है कि मेरी जो सिस्टर है वो अक्सर मेरे वैक्स करती रहती है, तो वैक्स किया उसने, है ना, हमारा ये वाला वैक्स इस वाले वैक्स से रिलेट करेगा, तो वो मेरी वैक्स करती रहती है। तो उसने वैक्स करते टाइम क्या चाहिए होता है हमें, वैक्स करते टाइम वही वैक्स आता है, वही चाहिए होता है, बट वो अलग तरीके से करती है, वो कुछ फॉर्म टाइप का क्रिएट करती है, वो सोपी फॉर्म, और वो उससे वैक्स करती है। तो बहुत आसानी से याद हो जाएगा ये भी, सिस forming फेस और कॉन्वेक्स। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। Thank you.